यहां पर हम लोग देखेंगे string buffer class के कुछ methods, बहुत important methods होते हैं और इसको use करके हम लोग कैसा भी modify कर सकते हैं अपने string buffer जो भी हम लोग object बनाएंगे, जो भी string बनाएंगे, string buffer को use करके उसमें तो सबसे first यहां पर है string buffer append method, the append method concatenates the given argument with this string यहां पर हम लोग append method का use करके किसी भी string को हम लोग concatenate कर सकते हैं दूसरे string से अगर हम लोग ने एक string बनाया है और कोई दूसरा string उसमें append करना चाते हैं append means join करना चाते हैं तो हम लोग कर सकते हैं तो यहां पर देखते हैं कि example class string buffer example public static void domain यहां पर हम लोग ने सबसे पहले एक object बना लिया है string buffer sb equal to string buffer और यहां पर हम लोग ने initialize किया hello से double quotes में हम लोग यहां पर डाल दिए क्योंकि string buffer constructor है और constructor में हम लोग स्ट्रिंग को पास कर दिया है next line पर यहां पर हम लोग ने किया sb.append sb.append से क्या होगा और यहां पर हम लोग ने पास कर दिया जावा तो यह hello की just बाद में यहां पर जावा जो है append हो जाएगा append करना मत मिन्स जॉइन हो जाएगा यहां पर यहां पर प्रिंट करते हैं तो यहां पर प्रिंट है लो जावा इस टाइप से यहां पर प्रिंट करेगा कि second method है यहां पर string buffer insert method the insert method inserts the given string with this string at the given position insert method से क्या होगा कि हम लोग given position पे कोई भी string को insert कर सकते हैं यहां पर देखते हैं एक्जामपल class string buffer example 2 public static void domain देन उसके वाद यहां पर लिखे string buffer sb equal to string buffer और यहां पर इनिशलाइस कर लिए हम लोग इसको hello से इनिशली स्ट्रिंग क्या है हमारा hello है अब यहां पर sb.insert हम लोग ने किया और यहां पर one दिया वन इसका position है जो इंडेक्स होगा वो मतलब number of characters यहां पर लेंगे मतलब जो character number one होगा ठीक है यहां पर कोई index नहीं position है यहां पर देखो 1 2 3 4 और 5 कि इस टैप से position होगा तो first position के बाद में हम लोगों क्या insert करना है जावा इंसर्ट करना है ना ओर इंजिन स्टिंग इस चेंज्ट system.out.println से हम लोग यहां पर print करेंगे तो क्या print होगा prints h के बाद में यहां पर जावा इंसर्ट हो गया है फिर उसके बाद वापस से e l l o यहां पर हम लोगों को एक string मिल रहा है तो यहां पर h java e l l o इस टाइप का हम लोग एक नया string देखने के लिए मिलेगा तो यहां पर जो position है वह इस characters की position होती है position के बाद में वह string को हम लोग insert कर सकते हैं वह कितना भी बड़ा string हो सकता है और इनका जो position होगा e l l o जो है वह shift हो जाएगा right side पर तो यह था insert method अब third आते हैं हम लोग यहां पर replace method में the replace method replaces the given string from the specified begin index and end index हम लोग किसी भी string को replace कर सकते हैं कैसे replace कर सकते हैं हम लोग यहां पर दो इंडेक्स पास करेंगे या फिर दो position पास करेंगे दो position हम लोग यहां पास करेंगे starting position और ending position और वो दोनों position के बीच के string को हम लोग replace कर सकते हैं class string buffer example three public static void में string arguments यहां string buffer ले लिए हमने sb equal to string buffer और यहां पर initially हम लोग hello से initialize कर दिये sb.replace यहां पर starting position क्या दिये हम लोग h होगा h के बाद से start होगा e ll second और third यहां तक तो e और l को replace कर देगा replace किसे कर देगा जावा से replace कर देगा तो यहां पर हम लोग print करेंगे system.out.println sb तो यहां पर print करेगा h के बाद मतलब first position के बाद जावा को insert कर दिया और e ll को replace कर दिया जावाने और लाश में lo वैसा का वैसे हम लोग को मिल रहा है तो इस प्रकार से हम लोग यहां पर replace कर सकते हैं कि the next हमारा fourth method है delete method delete method of string buffer class deletes the string from the specified begin index to end index यहां पर भी हम लोग position को पास करके उस position के string को हम लोग delete कर सकते हैं यहां पर example देखें class string buffer example for public static void main string arguments string buffer sb equal to new string buffer और यहां पर हमने इनिशलाइस कर लिया hello से देन उसके वाद यहां पर apply कि sb.delete 1,3 first, second, third, fourth और fifth ठीक है one, two, three, four, five position number one one के बाद h के जश्ट बाद मतलब e और three तक मतलब two और three ठीक है one के बाद और three तक ठीक है तो e और l क्या कर देगा delete कर देगा और यहां पर हम लोग को last में क्या string मिल जाएगा h, l, o तो इस प्रकार से हम लोग ने string में से किसी part of the string को delete कर दिया तो हम लोग के पास अगर कोई बड़ा string है और हम लोग उसे बीच में कोई भी एक string को delete करना चाहते हैं तो हम लोग यहां पर string buffer class से कर सकते हैं तो यह था delete method यहां पर हम लोग देखते हैं reverse method the reverse method of string buffer sorry string builder class the reverse method of string buffer class reverse the current string okay हम लोग अगर reverse करना है string को तो हम लोग reverse method का use कर सकते हैं यहां पर example देखते हैं class string buffer example 5 public static void main string arguments string buffer sp equal to new string buffer और यहां ही slice कर लिए हम लोग hello से then उसे बाद apply किया है यहां पर sb.reverse हम लोग कुछ भी चीज़ यहां पास नहीं करने हैं अगर हम लोग इस sb को print करते तो हम लोग को output कुछ इस प्रकार से देखने मिलेगा यह string को कर दिया है reverse मतलब जो first position था अब वो position हो जाएगा last second position था वो second last हो जाएगा third position था थार्ड last हो जाएगा इस प्रकार से वो पूरा का पूरा string को reverse कर देगा okay next method is string buffer capacity method the capacity method of string buffer class returns the current capacity of the buffer the default capacity of the buffer is 16 if the number of character increases from its current capacity it increases the capacity by old capacity multiply by 2 plus 2 for example if your current capacity is 16 it will be 16 multiply by 2 plus 2 equal to 34 तो यहां पर जो current capacity होती बाइड डिफॉल्ट जो capacity होगी string buffer class के वो minimum 16 की होगी मतब 16 characters उसमें hold करके रख सकते हैं अगर 16 character से एक character भी जादा होता है तो वो 16 multiply by 2 करेगा और प्लस 2 करेगा यह formula होता है उस formula कि स्ट्रिंग बफर क्लास में उसकी capacity को इंक्रीज करता है यहां पर 16 multiply by 2 प्लस 2 के formula से क्या करेगा multiply करेगा तो यहां पर example देखते हैं class string buffer example 6 public static void main string argument string buffer sb equal to new string buffer यहां पर कोई भी हम लोग initialize नहीं कर रहे हैं system dot dot println यहां पर हम लोग print किये sb dot capacity कैपसिटी हम लोग यहां पर print करें तो by default 16 print करेगा integer value यहां पर return करता है जैन उसका यहां पर करें sb dot append यहां पर hello append कर रहे हैं hello append किये system dot dot println हम लोग ने किया sb dot capacity अब यहां पर हम लोग ने क्या कर देख रहे हैं कि देन उसे बात capacity यहां पर print करते हैं तो क्या capacity दिखाएगा हम लोगो 16 पहले था ठीक है तो 16 multiply by 2 plus 2 equal to 34 हम लोगो मिलेगा मतलब old capacity multiply by 2 plus 2 यह एक formula होता है इसी formula से ही capacity बढ़ाए जाती है किसी भी string buffer class की object की तो यह था string buffer class में capacity method okay next हमारा method है ensure capacity the ensure capacity methods of string buffer class ensures that the given capacity is the minimum to the current capacity if it is greater than the current capacity it increases the capacity by old capacity multiply by 2 plus 2 for example if your current capacity is 16 it will be 16 multiply by 2 plus 2 इसका मतलब क्या होगा कि हम लोग की अगर कोई भी minimum capacity है ठीक है और जो current capacity होगी ठीक है अगर अगर 16 character से जादा होगा तो क्या होगा वो 16 multiply by 2 plus 2 करेगा ठीक है यहां हम लोग ने ले लिए class string buffer example 7 public static void main string arguments और यहां पर हम लोगे सबसे पहला string buffer का एक object बना लिए string buffer sb equal to string buffer system dot out dot print alone से हम लोग उसकी capacity प्रिंट कर रहे हैं तो initial capacity उसको मिलेगी 16 देन उसके बाद यहां पर append हमने किया और यहां पर hello append किया ठीक है देन उसके बाद फिर से यहां पर sb capacity sb. capacity से हम लोगने capacity का निकाला तो कितना मिलेगा यहां पर 16 हम लोग को मिल रहा है देन उसके फिर से append किया यहां पर java is my favorite language यहां पर हम लोग ने append कर दिया देन उसके फिर से capacity यहां पर print किया है तो यहां पर क्या हो जाएगा 16 multiply by 2 plus 2 equal to 34 that is all capacity multiply by 2 plus 2 तो हम लोग को अभी capacity कितनी मिल रही है 34 मिल रही है sb के बाद हम लोग ने क्या किया ensure capacity किया 10 मतलब हम लोग क्या करना चाहते है उसकी जो 16 थी minimum अब उसको हम लोग 10 करना चाहते है तो वो क्या करेगा कोई changes नहीं करेगा उसमें दैन उसके बाद हम लोग फिर से capacity अगर इसका print करते हैं तो यहां पर अभी भी 34 ही हम लोग को मिलेगा क्योंकि उससे minimum नहीं ले सकता क्योंकि यहां पर पहले से उसके बाद string है अगर यह string मान के चलो नहीं होता सिर्फ इतना ही string होता तो वो 10 कर देता कोई दिक्कत नहीं था देन उसके बाद फिर से हम लोग यहां print करते है sb.ensure capacity 50 अब यहां पर formula apply करेगा 34 multiply by 2 plus 2 क्योंकि 34 से ज्यादा हो रहा हो हम लोग minimum कितना दे रहे हैं यहां पर 50 दे रहे हैं तो क्या करेगा multiply कर देगा उसको 34 multiply by 2 plus 2 अब कितना आ जाएगा नया capacity हो गया इसका 70 तो हम लोग यहां पर ensure capacity से capacity को कम कर सकते हैं या ज्यादा कर सकते हैं अगर हमारे पास जो string available है अगर वो minimum capacity जो है अगर जो हम लोग ensure capacity में पास किये वो से ज्यादा है और यहां पर हम लोग कम पास करें तो कोई चेंज नहीं होगा अगर हम लोग ensure capacity के अंदर जो capacity वहां पास करेंगे वो उस string से ज्यादा है तो multiply कर देगा यह ensure capacity का काम होता है मतलब अगर मान के चलो हम लोग का string छोटा है और free में हम लोग की memory waste हो रही है वहां पर हम लोग को लग रहा है कि 16 characters की memory हम लोग के पास मिल गई है और हम लोग उतना नहीं चाहते हैं हम लोग 5 कही चाहते हैं ठीक है यह पर 10 कही चाहते है तो हम लोग वहां पर 10 डाल देंगे अगर हमारे string छोटा ही है तो और बाकी जो 10 के बाद जो बज गया है six characters का memory उसको free कर देगा तो ओर और मेमोरी मेनेजमेंट के लिए ही काम करता है ensure capacity